हेलो व्हाट्सअप गाइस, आज हम इस वीडियो में देखेंगे nested dynamic routing and how to fetch data in our React application. जी हाँ गाइस, तो ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। I guess हमारा ये जो React राउटर्स जो चल रहा है सीरीज इनसाइड our React, ये आज तक आई मीन अभी तक का सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो, तो प्लीज़ आप इसको एंड तक देखिएगा। सबसे पहले मैं आपको लाइव डेमो देता हूँ क्यों मैं ये बोल रहा हूँ, ठीक है। सो, ध्यान से देख सकते हो, ये हमारा होम पेज है। मैं अभी जाता हूँ मूवी पेज पे, तो मुझे यहाँ पे मूवीज़ के डिटेल्स दिखाई दे रहे हैं, जो कि नॉर्मल है, ठीक है, कोई बड़ी बात नहीं। एपीआई से हमने डेटा फेच की, लूप लगाया एंड वन बाय वन दिखा दिया। मज़ा तब आता है जब हम इस पर्टिकुलर कार्ड को भी क्लिक कर सके एंड उसके अंदर का डेटा हमें मिले, एंड उसके लिए हम सिर्फ एक ही फाइल बनाएं। समझ रहे हो ना क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ। आप इसका एक अलग फाइल, इसका अलग फाइल बनाओगे एंड डेटा लिख के दोगे तो अलग बात, बट डायनेमिकली सिर्फ एक ही फाइल बना के हर एक का डेटा उसी में ही डायनेमिक चेंज कर पाना, मज़ा वो कुछ अलग ही मज़ा है। मैं आपको बताता हूँ कैसे। अभी इस पे आया मैं, लेट्स से मैं ये वाला जो कार्टून वाला टाइटैनिक उस पर मैं क्लिक कर रहा हूँ, ठीक है। क्लिक करने से पहले आप मेरा यूआरएल देख लीजिए। मैं फ़िलहाल अभी मेरा जो भी रूट है फॉरवर्ड स्लैश मूवी, ये जो मेरा फाइल है उसके अंदर हूँ मैं। The moment इस पर मैं क्लिक करता हूँ एंड बूम गाइस सी, अब आप देख सकते हो कि मैं उसके पर्टिकुलर सिर्फ उसके अंदर आया हूँ एंड यहाँ पे मुझे बहुत सारा डिटेल्स इसके बारे में मिल जाएगा। मैं आपको दिखाता भी कैसे, लेकिन जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट मुझे आपको दिखाना है वो ये है। यहाँ पे आप बहुत क्लियरली देख सकते हो, that is forward slash movies के बाद एक और forward slash and here are the ID. ये जो here is the ID number, उस पर्टिकुलर कार्ड का एक आईडी नंबर है एंड इसी आईडी नंबर को आज हमें गेट करना है एंड उस आईडी को हमें हमारा जो एपीआई है वहाँ पे ऐड करके सिर्फ इस पर्टिकुलर आईडी का ही डेटा को हमें फेच करना है। तो आज का वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है, थोड़ा सा ट्रिकी आपको लग सकता है, लेकिन अगर आप टिल the end video को एकदम आराम से रिलैक्स होकर देखोगे तो मैं गारंटी देता हूँ आप लाइफ में नहीं बोलोगे इस कॉन्सेप्ट को। ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। आपको पता चल गया ना, देखो थ्री जीरो डबल नाइन फोर, हाँ मैं बैक जा रहा हूँ, मैं लेट से इस वाले ओरिजिनल टाइटेनिक पे क्लिक कर रहा हूँ। अब अगर मैं वापस यहाँ पे चलता हूँ एंड जूम कर देता हूँ, अब आप बहुत क्लियरली देख सकते हो three zero double nine four कुछ था, but it's two zero three three eight. सब कुछ सेम है, हमारा रूट सेम है, फॉरवर्ड स्लैश मूवी सेम है, बट चेंज हो रहा है तो हमारा ये पैरामीटर की वैल्यू चेंज हो रही है। सो गाइस यही आपका डायनेमिक रूट कहलाता है, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है आपको समझने के लिए। वहाँ से पता चल गया, यहाँ पे आप देख सकते हो ना टाइप वाइब ये सब कुछ दिखाई दे रहा है। मैं वहाँ पे उसकी वैल्यू आपको पेश करके दिखा दूंगा। तो आप गाइस बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो गाइस प्लीज़ कर दीजिएगा, क्योंकि मैं नहीं चाहता ऐसे ऑसम वीडियोस आप मिस कीजिए एंड आगे तो और ऑसम वीडियोस आने वाला है। तो मैं देखो गाइस यहाँ पे मैं आ गया हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले आपको app dot J S X file पे आना होगा इस जगह पे। अब यहाँ पे अभी तक हमने डायनेमिक रूट तो क्रिएट ही नहीं की है, तो सबसे पहला क्वेश्चन ये आता है कि हम डायनेमिक रूट को कैसे क्रिएट कर सकते हैं। तो ठीक है गाइस, हम हमारा सबसे पहले डायनेमिक रूट क्रिएट कर लेते हैं। देखो कैसे, ठीक इसी के नीचे मैं इसको कॉपी करूंगा ठीक है, यहाँ पे आता हूँ एंड करने के डिफरेंट डिफरेंट तरीके, लेकिन सबसे ईजिएस्ट तरीका ये है, आपका ये जो movie है उसके बाद वो आपका एक डायनेमिक वैल्यू हमें मिल रहा होता है, बेसिकली आईडी। तो मैं क्या करूँगा, एक और फॉरवर्ड स्लैश, क्योंकि हमारा एक और नया ये, अ, पैरामीटर मैं ऐड करने जा रहा हूँ एंड नो मैटर what आपको एक कॉलन देना कंपलसरी है, आपको ये कॉलन देना कंपलसरी है। अब ये मेक श्योर करता है इन React राउटर कि अब आप यहाँ पे जो भी लिखोगे वो आपका एक डायनेमिक वैल्यू होने जा रहा है। तो आप यहाँ पे कुछ भी लिख सकते हो, मैं movie एंड then ID इस तरीके से लिख देता हूँ, ठीक है। फिलहाल के लिए इसको मैं हटा रहा हूँ। तो नाउ मैंने एक न्यू रूट क्रिएट कर ली है एंड that is कि जब भी कोई इस पर्टिकुलर रूट पे जाएगा तो उसको ये वाला जो कंपोनेंट है हम रेंडर करा देंगे। तो, आ, इसके बदले movie, आ, कार्ड, आ, movie, आ, डिटेल्स कर देता हूँ मैं, movie डिटेल्स, ठीक है। इस तरीके से मैंने एक न्यू कंपोनेंट क्रिएट की, कंट्रोल एस सेव कर रहा हूँ। उसके अंदर ये जो अपना यूआई दिखाई दे रहा है गाइस आपको, आ, I hope आप लोग को दिख रहा हो। ये देखो, ये जो यूआई दिख रहा है उसके अंदर मैं जाके ये क्रिएट करूँगा। सो यूआई के अंदर गया, डॉट जे एस एक्स, ठीक है। इस तरीके से मैंने इसको क्रिएट कर दी एंड कॉन्स्ट इस तरीके से यहाँ पे चलता हूँ एंड ऑब्वियसली एक्सपोर्ट लिखना ज़रूरी है एंड यहाँ पे थोड़ा सा गड़बड़ हो गया तो ठीक कर लेते हैं and let's go with return. चलो ठीक है, इतना ही कर देता, कंट्रोल एस सेव, ठीक है। इसको मैं हटा रहा हूँ, दिस इज इट। तो हमने, आ, कुछ या परफेक्ट, ये जो कंपोनेंट है इसको आपको इंपोर्ट करना ज़रूरी है, तो हमने इसको इंपोर्ट कर ली। कंट्रोल एंड बैक स्पेस किया तो उसका, अ, इंपोर्ट वाला जो रूट है मिल जाता है, मैंने ऊपर ऐड हो जाता ऑटोमेटिक। ऑलराइट, तो मैं यहाँ पे चलता हूँ। ये हमारा ओरिजिनल है जिस पे हम काम कर रहे हैं फिलहाल अभी ये, ठीक है। अब the moment इस पे मैं क्लिक करूँगा, अ, one more time, uh, okay I am really sorry, इस पर अगर आप क्लिक करते भी हो <laughs> तो भी कोई काम ही नहीं है, क्योंकि इस ब-, अभी तक हमने हमारे कार्ड पे बटन पे क्लिक करके रीडायरेक्ट वाला कोई फंक्शनैलिटी तो ऐड ही नहीं की है, राइट। बट हाँ, एक काम मैं जरूर कर सकता हूँ, movie मैं खुद से मैनुअली सर्च बार में जाके फॉरवर्ड स्लैश कुछ भी उल्टा फुल्टा लिख दूंगा, मुझे हेलो movie आ जाएगा। तो एटलीस्ट मेरा एक dynamic रूट तो बन गया। अब मैं यहाँ पे कुछ भी लिख सकता हूँ, मेरा ये पेज ऑलवेज आएगा। बट मुझे क्या चाहिए, यूजर आफ्टर movie के बाद क्या लिख रहा है उसको मुझे गेट करना है सबसे पहले, ठीक है। अब वो हम कैसे गेट करेंगे, देखो मैं आपको बताता हूँ। उससे पहले मुझे चलना पड़ेगा मेरे ये वाले movie कंपोनेंट पे। यहाँ पे मुझे चलना पड़ेगा कार्ड कंपोनेंट पे। कार्ड पे इसलिए गया क्योंकि यही वो डेटा है, यही वो जे एस एक्स का कोड है जो मैंने लिखा, जिसके चलते आपको ये आपका, आ, कार्ड्स जो है वो दिखाई दे रहा है। यहाँ पे वॉच नाउ करके बटन है, so here we have this watch now वाली बटन, ठीक। इसके ऊपर गाइस मैं एक, आ, नैव लिंक क्रिएट करने जा रहा हूँ, आ, and L will be capital, ठीक है, इस तरीके से। अब इसको मैं नीचे रख देता हूँ। अब ये जो नेवलिंक है गाइस, मुझे इसको इंपोर्ट करना पड़ेगा फ्रॉम React राउटर डोम। तो आप देख सकते हो टॉप में हमने इसको इंपोर्ट कर ली। अब जब भी कोई इस पर क्लिक करेगा, ठीक है, तो टू हमें देना पड़ता है। अब देखो मैं क्या करूँगा, फॉरवर्ड स्लैश एंड हाँ बाय the way यहाँ पे ना वो जो आफ्टर फॉरवर्ड स्लैश हमें एक आईडी देनी है, right, movie forward slash colon movie ID हमने लिखी थी, बट यहाँ पे मैं वो नहीं लिखूंगा। नाउ अब हमें क्या करना पड़ेगा गाइस, कर्ली ब्रेसेस देना है, क्योंकि हम जावास्क्रिप्ट की दुनिया में घुस रहे हैं। हमें एक वेरिएबल लगेगा एंड उस वेरिएबल को यूज़ करने के लिए मुझे लाइक ये यूज़ करना ही पड़ता, ठीक है। अब मैं बैकटिक यूज़ कर रहा हूँ यहाँ पे, क्योंकि फॉरवर्ड स्लैश Movie में तो मुझे जाना है, लेकिन Movie के बाद की जो वैल्यू है वो एक dynamic वैल्यू है एंड हमें क्या चाहिए वहाँ पे, हमारे उस Movie का आईडी कि यूज़र ने किस कार्ड पे क्लिक की उसका मुझे आईडी चाहिए। तो एंड बाय डिफॉल्ट हमें मिल भी रहा है ना, ठीक है। And guys if you really don't know ये डेटा मुझे कहाँ से मिला, then I highly recommend please मेरा ये जो आ, आप कैसे डेटा को फेच कर सकते हो in React Router without using use effect, direct loaders की मदद से अब आप बहुत ईजिली फेच कर सकते हो डेटा को। प्लीज़ इस वीडियो को देखिएगा। हालांकि आज वो पार्ट मैं वापस यहाँ पे भी दोहराने वाला हूँ, बट स्टिल एटलीस्ट ये सारी चीज़ें आपको आइडिया आ जाएगी। And then dollar forward slash I M D B, this is it. तो आप कोई भी कार्ड पे क्लिक करेगा वॉच now वाले बटन पे, हम उनको रीडायरेक्ट कर देंगे इस पर्टिकुलर रूट पे, ठीक है। यह हम ऑलरेडी बना चुके हैं। अब मैं अगर यहाँ पे वापस चलूँगा एक बार रिफ्रेश, तो अब इस पर मैं क्लिक करूँगा and boom guys see this is it. ये देखो, if you remember हमें वही लिंक मिल रहा है 20338 जो मुझे इससे पहले मिला था। अब मुझे किसी तरीके से ये वाली जो वैल्यू है वो मुझे यहाँ पे चाहिए, ठीक है। तो अब देखो कैसे होगा वो। आ, मैं चलता हूँ मेरे Movie डिटेल्स पे, इस जगह पे, है ना। अब बहुत ईजी है, हमारे पास एक हुक है जिसका नाम है यूज़ परम्स, जो कि मुझे React राउटर डोम से मिला। अब आपके मन में आ रहा होगा ये यूज़ परम हुक का क्या काम है, मैं आपको बताता हूँ। Let's say ये एक हुक है जो हमें ऑब्जेक्ट रिटर्न कर रहा है, ठीक है। तो uh, मैं परम्स परम्स करके वो जो भी वैल्यू है मैं इस पर्टिकुलर कांस्टेंट वेरिएबल के अंदर मैं उसको सेव कर रहा हूँ। अब मैं कंसोल डॉट लॉग करके आपको ये परम्स दिखाना चाहूँगा, ठीक है। अब यहाँ पे चलते हैं, मैं इंस्पेक्ट करता हूँ, कंसोल पे चलता हूँ, इसको क्लीन कर रहा हूँ एंड इसको मैं एक और बार रिफ्रेश कर रहा हूँ। तो अब आप बहुत क्लियरली देख सकते हो and this is the beauty कि आपको एक ऑब्जेक्ट मिल रहा है जहाँ पे Movie आईडी में आपको वो वैल्यू मिल रही है। हमें यही तो चाहिए कि किसी तरीके से बस मुझे ये आईडी मिल जाए तो मैं उस पर्टिकुलर यूआरएल बेसिकली एपीआई की मदद से उस पर्टिकुलर Movie का पूरा डिटेल्स को फेच कर सकता हूँ। मेरा काम तो हो गया ना। अब जस्ट मैं अगर यहाँ पे आ, Curly braces params dot I guess it was movie ID ना, movie and then ID. And ये जो movie आईडी है ना वो कुछ और नहीं, वो ये है। यहाँ पे अगर आपने सिर्फ आईडी लिखा होता तो आपको वहाँ पे सिर्फ आईडी मिलता, बट हमने movie आईडी लिखी है तो ये अब आपको यहाँ पे इस तरीके से मिल रहा है। तो अब आप ध्यान से देखो, ये देखो हेलो movie 20338। मैं वापस movie पे जाऊँगा, इस वाले पे क्लिक करूँगा तो ये देखो चेंज हो गया वैल्यू, वैल्यू यहाँ पे चेंज हो गई है। तो मतलब मेरा ये काम कर गया, ठीक है। लेकिन so now guys React router का ये जो लेटेस्ट वर्जन है वर्जन 6.4 के ऊपर उन्होंने एक और नया तरीका दिया जहाँ पे आपको इसकी नीड ही नहीं है, इस हुक की नीड ही नहीं है। मैं आपको बताता हूँ कैसे। देखो if you remember हमने क्या किया था कि एक एपीआई करके एक फोल्डर बनाया जिसमें मैं ये डेटा को गेट कर रहा हूँ, ठीक है। इसी को ही मैं कॉपी करूँगा, control A control C. API में मैं एक न्यू फाइल क्रिएट करूँगा, मैं लिख देता हूँ get movie details dot J S X and मैं इसको पेस्ट कर रहा हूँ, ठीक है। अब गेट मूवीज डेटा के बदले मैं यहाँ पे लिख देता हूँ गेट डिटेल्स, ठीक है। ऑलराइट, this is it. बाकी सब कुछ सेम रहेगा, खाली एक डिफरेंस ये होगा कि यहाँ पे ये जो आई की जो वैल्यू आपको दिखाई दे रही है, ये जो आई की वैल्यू है ये अब आपको चेंज करना है, समझ रहे हो ना। बस आपको ये अब आईडी चेंज करनी है तो आपको सिर्फ उसी movie के बारे में पता चलेगा। तो अब वो मैं कैसे कर सकता हूँ, ध्यान से देखो। अगर आपको लग रहा है कि मैं यूज़ परम्स यूज़ करूँगा यहाँ पे भी बहुत ईजिली, है ना, कॉन्स्ट परम्स इक्वल टू, तो देखो क्या होता है, मैं कंट्रोल एस सेव कर रहा हूँ एंड बाय डिफॉल्ट मुझे एक वार्निंग आ रहा है। देखो क्या बोल रहा है यहाँ पे, देखो क्या बोल रहा है, React hook use परम जो है is called in a function ये that is neither a React function component nor a custom React hook function. एक क्लियर चीज़ आपको पता चला, जब हम React पढ़ रहे थे एंड जब हम हुक्स का कॉन्सेप्ट पढ़ रहे थे, एक चीज़ हमने क्या पढ़ा था रूल में, एंड that is कि React के जितने भी हुक्स है ये ऑलवेज एकदम टॉप पे आपको कॉल करना है inside your React component. But अगर आप ध्यान से देखोगे, ये देखो ये क्या लिखा मैंने, गेट movie डिटेल्स। भाई ये कोई कंपोनेंट नहीं है, ये आपका एक फंक्शन है एंड आप फंक्शंस के अंदर या कंडीशंस के अंदर आप हुक्स को डिफाइंड ही नहीं कर सकते भाई, नहीं कर सकते आप। तो अब इसका सिंपल मतलब ये कि अब आप ये वाला तरीका तो अपना ही नहीं सकते, राइट। बट उसी को ही ओवरकम करने के लिए इन्होंने एक ऑसम तरीका बता दिया यार, एकदम मज़ा आ गया। मतलब कुछ नहीं करना आपको, खाली ये जो आपका पैरामीटर है इसके अंदर इन्होंने एक ऑब्जेक्ट रिटर्न कर दिया जिसका नाम ही परम्स रख दिया है, बस खत्म। बस इतना आपको करना, मतलब जो मेहनत पहले हुक्स को कॉल करो, फिर उसकी वैल्यू को एक ऑब्जेक्ट मतलब एक कांस्टेंट वेरिएबल में ऐड करो, फिर उसको लॉग करो, आप कुछ नहीं, डायरेक्टली आप डिस्ट्रक्चर कर दो एंड उसको यहाँ पे पास कर दो इस तरीके से, है ना। मैं अब अगर यहाँ पे चलता हूँ, इसको रिफ्रेश करता हूँ, इंस्पेक्ट पे आता हूँ, कंसोल पे, तो मुझे एक ऑब्जेक्ट मिलता है जिसके अंदर वैल्यू है।
ये कहाँ से मिल रहा है मुझे? फ्रॉम मूवी डिटेल्स। आप खुद क्लियरली देख सकते हो कि मूवी डिटेल्स की मदद से मुझे अब ये ऑब्जेक्ट आ गया। मतलब जो यूज परम हुक हमें करके दे रहा था, you know, अब आप डायरेक्टली उसको इस तरीके से डिस्ट्रक्चर कर सकते हो। डायरेक्टली आप परम ऑब्जेक्ट को कॉल कर सकते हो इनसाइड अ पैरामीटर, वो भी फंक्शन के अंदर, कहीं पे भी आप इसका यूज़ कर सकते हो। बट मेक श्योर कि वर्जन बराबर हो, ठीक है। ये लेटेस्ट तरीका था। तो गाइस इसी बात पे एक लाइक जरूर बनता है कि एक तो आपको ये पता चला कि परम्स की वैल्यू को कैसे गेट कर सकते हो using both hooks and with this new concept. And अभी भी आप लोगों को लग रहा होगा यार पता कैसे चला कि हमें परम्स लेना था या क्वेरी स्ट्रिंग लेनी थी या क्या लेना था। तो उसके लिए मेरे पास एक ये बहुत ऑसम डायग्राम है जहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हो the moment आप कुछ भी करो बट एक क्वेश्चन मार्क आ जाता है। यहाँ पे तो फिलहाल आ नहीं रहा है, बट the moment आपका एक क्वेश्चन मार्क आ गया, ठीक है, आप यहाँ पे देख सकते हो। उसके बाद आप समझ लो कि ये जितना भी पार्ट आप लिख रहे हो ये आपकी क्वेरी स्ट्रिंग है। आपकी कुछ क्वेरी थी जो आपने यहाँ पे लिखा ताकि उसके रिलेटेड हमें आंसर मिले, कुछ आप ऐसा समझ लो, क्वेरी स्ट्रिंग था वो, स्टार्टिंग होता है। एंड उसके बाद जैसे ये जो भी आ, आ, आप कह सकते हो वेरिएबल का नाम है वो आपका एक पैरामीटर कहलाता है। एंड इक्वल टू एक असाइनमेंट ऑपरेटर है या इक्वल साइन है, उसके बाद जो है वो आपकी पैरामीटर की वैल्यू है। समझ रहे हो ना आप? ये बहुत जगह आपने देखा होगा नेम इक्वल टू, जब भी आप फॉर्म फिल करते हो तो ये आफ्टर क्वेश्चन मार्क ये सभी आपके क्वेरी स्ट्रिंग है, बट जो फील्ड्स है वो आपके पैरामीटर कहलाता है। एंड मेरे केस में ये तो वही हो गया। मेरे केस में यहाँ पे अगर आपको मैं दिखाऊं तो forward slash movie forward slash है, तो यहाँ पे सारे के सारे मेरे पैरामीटर ही है, ये ये मेरे पैरामीटर ही है, ठीक है, इसलिए मैंने यहाँ पे परम्स लिखा था। ऑलराइट, तो मुझे ये मिला। एंड uh, अब इस जगह पे ये जो आईडी uh, थी मूवी की, इसको मैं हटा रहा हूँ। इसके बदले again dollar curly braces and मैं क्या करूँगा, यहाँ पे const ID will be equal to params dot movie ID, ठीक है, क्योंकि मूवी आईडी तो मुझे मिल ही रहा है, तो इस आईडी को कॉपी करूँगा एंड एक सेकेंड, एंड यहाँ पे मैं उसको पेस्ट कर दूंगा। खत्म, इतनी ईजिली मेरा ये काम भी खत्म हो गया। अब गाइस बहुत ईजी, अब कुछ नहीं करना है। वंस ये मूवी आपका सेट हो जाता है, वापस आपको आपके app dot J S X file पे आना है जो हमने यहाँ पे किया। Now we need a loader and यहाँ पे ये वैल्यू को पास कर देना है, कंट्रोल एस सेव करके एंटर हिट, एक सेकेंड, कंट्रोल एस सेव करके एंटर हिट कर देना, दिस इज इट. तो अब आपने एक डायनेमिक रूट क्रिएट की, एक कंपोनेंट आपने क्रिएट किया है ना, एंड यहाँ पे जो मेरा कार्ड था उस कार्ड में आपने क्या किया भाई, एक बटन पे जब भी कोई क्लिक करेगा वो इस पर्टिकुलर पेज पे चला जाएगा, है ना। इसको मैं कमेंट कर देता हूँ, तो इस पेज पे तो गया, नो प्रॉब्लम, कोई प्रॉब्लम नहीं, जाने दो उनको। लेकिन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो ये है कि उस पेज पे मुझे क्या चाहिए था, हमें चाहिए था उस पर्टिकुलर कार्ड का पूरा कंप्लीट डिटेल्स, बायोडेटा कंप्लीट। तो उसको पाने के लिए हमने ये वाली कोड लिखी जहाँ पे हमारा ये जो परम ऑब्जेक्ट उसने हेल्प की।
एंड जो भी बटन या बेसिकली जिस भी कार्ड पे वो लोग क्लिक कर रहे हैं उसकी वैल्यू मैंने गेट की एंड यहाँ पे मैंने पेस्ट कर दी, मेरा ये काम हो गया। एंड देन फाइनली इसको हमने, uh, with the help of loader pass कर दिया। अब मैं यहाँ पे जाऊँगा, जैसे मैंने इससे पहले किया था, वो जो भी वैल्यू है हमारे, uh, fetch API में जो भी वैल्यू हमें वो रिटर्न कर रहा है उसको अब मैं यहाँ पे गेट कर सकता हूँ with the help of useLoaderData. This is it. मैं यहाँ पे चलूँगा, uh, const, uh, movie data equal to this is it, ठीक है। And let's check it out कि हमें क्या डेटा मिल रहा है यहाँ पे movie डेटा पे। मतलब इतना ही, बस खत्म। अब आपको बस एक कंपोनेंट क्रिएट करना है एंड आपका काम खत्म। मैं यहाँ पे इंस्पेक्ट करता हूँ, कंसोल पे मैं चलता हूँ, ऑब्जेक्ट पे, ये देखो गाइस मुझे इतने सा, अच्छा सॉरी ये तो ऐप लेआउट है, गेट मूवीज डिटेल्स, ओके इसका भी कोई काम नहीं है। एक्चुअल में मुझे चाहिए था, ऑब्जेक्ट, या perfect, see this is it. ये देखो मुझे यहाँ पे मेरा डेटा आ रहा है। तो ये है ना कितना ज़्यादा ऑसम। बट हाँ एक प्रॉब्लम है यहाँ पे ये हो रहा है कि मुझे बहुत सारे टाइटेनिक के डेटा आ रहा है। तो मैं क्या करूँगा, हमारा ये जो गेट movie डिटेल्स है इसमें आपको ये वाला जो पर्टिकुलर पोर्शन देख रहा है एस सर्च टाइटेनिक पेज, ये इसको आप हटाइए, इसको आप हटा दीजिए, इसकी आपकी कोई नीड नहीं है, बस आपको इतना ही रखना है। या दिस इज इट, आपको बस इतना ही रखना है आपका रूट, जहाँ पे बस आपको जो भी आईडी होगा, देखो ना आफ्टर क्वेश्चन मार्क या आपकी पैरामीटर की वैल्यू जो भी आईडी होगी और आपका जो एक्चुअल एपीआई की है, खत्म। बस अब आपको एक ही डेटा मिलेगा। मैं इसको वन मोर टाइम रिफ्रेश कर रहा हूँ एंड बूम गाइस सी, ये देख लीजिए इतना सारा डेटा मुझे मिल रहा है, इतना सारा डेटा। अब आपकी मर्जी, यहाँ पे आप उसको यूज़ कीजिए एकदम ईजिली, ठीक है। तो मैं, आ, इसको हटाता हूँ, आ, मैं चलता हूँ movie डिटेल्स पे। अब गाइस कुछ नहीं करना मुझे, यहाँ पे सिंपल वो लूप चलाना है, सिंपल। ऑलराइट गाइस, तो आप देख सकते हो कि मैंने मेरा जो, अ, रिटर्न स्टेटमेंट है उसमें मैंने मेरा जो जेएसएक्स का कोड है उसको मैंने ऑलरेडी टाइप कर लिया है आप लोगों का टाइम बचाने के लिए, क्योंकि इसमें कोई ऐसा पहाड़ तो था नहीं, कोई बड़ी बात तो है नहीं, राइट। <laughs> तो ये मैंने कर लिया है एंड मुझे यहाँ पे नेब लिंक की भी कोई नीड नहीं थी, कंट्रोल एस सेव, ठीक है। अब movie डेटा में हमने देख ही लिया कि हमें कौन-कौन सा डेटा मिल रहा है, इतने सारे डेटा मिल ही रहे थे, है ना। तो अब here we have this इतना सारा डेटा। अब आपकी मर्जी आपको कौन-कौन सा डेटा दिखाना है, राइट। मैंने आपसे कहा था ना कि आपकी मर्जी, आपको क्या डायरेक्टर का नाम दिखाना है, क्या आपको जनरा दिखाना है, क्या आपको लैंग्वेज दिखाना है, आपको क्या दिखाना है, अवार्ड्स, बॉक्स ऑफिस का, कंट्री, डीवीडी, डायरेक्टर, प्लॉट, जो भी है, पोस्टर, प्रोडक्शन, रेटेड, रेटिंग, सब कुछ मिल जाएगा यार, है ना। एक्टर्स का नाम, ये सब वो सब। सो हम क्या करेंगे, इसको डिस्ट्रक्चर कर देंगे, const equal to movie data, ठीक है। एंड, uh, मेरे पास ऑलरेडी ये डिस्ट्रक्चर किया है मैंने, कॉपी करके पेस्ट कर देता हूँ। अब आपकी मर्जी, जैसे यहाँ पे मुझे पोस्टर चाहिए तो मैं लिख देता हूँ पोस्टर, ठीक है। और, अ, ऑल्ट की, अ, हमें ऑलवेज देना चाहिए, तो मैं यहाँ पे उसका टाइटल लिख देता हूँ। सिर्फ इतना भी मैं करता हूँ एंड अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ तो देखो मुझे मेरा ये आ भी गया, ये मेरा अपना खुद का भी जो मैंने क्रिएट की। सिर्फ इतना ही नहीं, अब मैं कोई भी मूवीज़ पे जाऊँगा, लेट्स से ओरिजिनल टाइटेनिक पे क्लिक करता हूँ तो टाइटेनिक आ गया। मैं लेट्स से ये कार्टून वाले ब्यूटी एंड बीस्ट टाइप वाले को क्लिक करता हूँ, लोड हो रहा है, मुझे ब्यूटी आप देख रहे हो। एंड ये पूरा डायनामिक हमने की कितनी ईजिली, बिना यूज स्टेट बिना यूज इफेक्ट, पूरा React राउटर की मदद से आज हमने कितना कुछ कर दिया। अब यहाँ पे जैसे करंट मूवी का जो प्राइस है, तो इसका अगर कोई प्राइस है क्या यहाँ पे, जो आपको मन हो आप लगाओ, ठीक है। आ, do we have a price over here, box office है, प्लॉट है, रेटिंग है, प्रोडक्शन है। एक काम करते हैं, प्लॉट जो है, प्लॉट सही रहेगा एक एटलीस्ट, movie का जो भी टाइटल है, एटलीस्ट मैं टाइटल यहाँ पे दे सकता हूँ, है ना। टाइटल तो भी होना ज़रूरी है, तभी तो मज़ा आएगा कि भाई ये क्या है टाइटल। उसके नीचे एक पैराग्राफ ले लेता हूँ जहाँ पे, uh, we have a, uh, plot, right. And इसको अब मैं अगर ऐसे छोड़ दूँ एंड इस पे चलूँ तो, uh, the page you are looking does not exist. Okay, ये है because of this P R. P R क्या होता है भाई? अब एटलीस्ट रिफ्रेश करता हूँ तो या दिस इज इट। या कैसे आप देख सकते हो मुझे डेटा आ चुका है यहाँ पे। इट जस्ट <laughs> यूआई में थोड़ी सी गड़बड़ी है तो कुछ ऐसा प्रॉब्लम हो रहा है। तो ये किसके अंदर है? पोस्टर, टिकट कंटेनर, अच्छा हाइट की प्रॉब्लम हो रही है। ओके ये देखो टाइट, ओ माय गॉड क्या मस्त दिख रहा है। विड्थ बढ़ाओ भाई, थोड़ा सा आप विड्थ बढ़ा सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है। एंड या देखो क्या मस्त लग रहा है गाइस ये, है ना। सो या गाइस दिस इज इट। आज इस वीडियो के लिए इतना ही। मैं अपना टाइम वेस्ट नहीं करूंगा एंड ना ही मैं आपका टाइम वेस्ट करूंगा इसको सीएसएस को और बेटर बना के। डोंट वरी, वो मैं कर ही लूँगा कल के वीडियो में। ये आपको बहुत ऑसम दिखने वाला है, इसकी गारंटी मैं आपको देता हूँ। सीएसएस भी मैं आपको कल के वीडियो में बता दूंगा, बट एटलीस्ट आपको ये पता चला कि डेटा का देखो फोटो, उसका टाइटल, उसका प्लॉट, आ, उसका जो भी हो आपको यहाँ पे मिल जाएगा। सिर्फ इसी का ही क्यों, आप किसी में भी चले जाओ, ये कार्टून वाले पे जाओ, एक सेकेंड, यहाँ पे चलो, इस पे चले जाओ, ये देखो आपको उसका सारा डेटा आ रहा है, the legend of the Titanic. समझ रहे हो ना क्या कहने की कोशिश करो। इट जस्ट अभी यूजर इंटरफेस इसका इतना अच्छा नहीं है, बट कल के वीडियो में आप देखो आप बोलोगे मज़ा आ गया, ठीक है। सो या दिस इज इट, आज इस वीडियो के लिए इतना ही। एंड मैंने कहा था आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो गाइस अब मिलता हूँ मैं आपको कल की वीडियो में। एंड मैं आशा करता हूँ आज की वीडियो में आपने बहुत कुछ सीखा होगा। आपको आज का वीडियो कैसा लगा let me know in the comment section. किसी को अगर कुछ भी प्रॉब्लम आ रहा तो कमेंट करके जरूर बताइएगा, मैं आपकी जरूर हेल्प करूंगा। एंड प्लीज़ अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिएगा। एंड मिलता हूँ अब मैं आपको कल की वीडियो में। Till then guys, thank you so much, take care.